So I hope we are live. Okay, so we are live. So hello बच्चों, नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, केम छो, कड़ाल, कैसे हो सब लोग? बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और घर पे होंगे। तो गाइस एक और बार फिर से स्वागत है मेरे स्टैंडर्ड 9th के लाल बाल गोपालों का और जो भी बच्चा स्टैंडर्ड 10th में है उन सभी का भी। ठीक है बच्चा, आज हम बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर 9 एनएलएम के बारे में। फर्स्ट आपने पूरा वीडियो पहले तो देख ही लिया, फर्स्ट लॉ को हमने डिटेल में आपको पूरा डिस्क्राइब और एग्जाम्पल के साथ करवा दिया। आज हम करने वाले हैं सेकेंड लॉ और थर्ड लॉ की बात और चैप्टर को देंगे पूर्ण विराम। ठीक है, तो बहुत सारे बच्चों को डाउट, दिक्कत, समस्या, प्रॉब्लम ये होती है कि सर क्या करें, कैसे करें, किस वजह से करें, और ये तो आपने तो ख़त्म कर दिया, तो अब हमें कैसे इसको पढ़ना है। तो बच्चों आपको कोई भी वरी लेने की ज़रूरत नहीं, कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, आपके ध्रुविल सर आपके साथ है, हम आपको सारी बात बता देंगे। सो डोंट वरी, कोई भी टेंशन वाली बात ना ले। तो just 9th and 10th आप सबका स्वागत करती है और just 9th and 10th आप सबके लिए बनी हुई चैनल है। लाइव स्कूल डेली हम हैशटैग ऐसे ही नहीं बोलते, हम इसीलिए इसको बोलते हैं क्योंकि हमें लगता है कि इंडिया का बच्चा बच्चा इस बार कोविड की वजह से स्कूल नहीं जा पाया था, तो हम इसको स्कूल वाली फीलिंग में रिक्रिएट करना चाहते हैं और उन सारे बच्चों के साथ रिक्रिएट करना चाहते हैं कि जो बोल सके कि Unacademy लेट्स क्रैक इट। ये 2020 हम सब के लिए बहुत ही बुरा रहा या दुविधाजनक रहा या समस्याजनक रहा। जी हाँ, उसमें हमने बहुत सारी नई नई लर्निंग्स की, अलग अलग चीज़ें की, लेकिन ultimately it was not our year, ऐसा मोस्ट ऑफ लोगों ने बोला। ठीक है, so Unacademy just 9th and 10th, Unacademy just 9th and 10th की पूरी टीम इंक्लूडिंग मी आप सब लोगों के लिए इस चीज़ के लिए कटिबद्ध है कि आप लोग और बढ़िया करें, बेहतर करें, मस्त करें और एक बार सम्मान पाए। ठीक है, चलिए, तो जो लोग मुझे नहीं जानते, my name is Dhruvil Mehta. 3 साल से मैं आप जैसे प्यारे बच्चों को पढ़ा रहा हूँ। I was feature as a young and an innovator teacher. I have mentor more than 1500 students in my offline career and more than 5000 plus students in my online career. I'm an Apple certified teacher, Adobe Creative certified educator, Book Creator certified author, as well as Duolingo certified language educator, which means I can take I can teach science in 4 different language, that is English, Gujarati, Hindi and French. ठीक है, तो या अगर हम लोग बात करें टेलीग्राम चैनल की, तो बच्चों अब आपको अलग-अलग चैनल पे अलग-अलग जाके अलग-अलग जगह पे जाके कोई भी चीज़ करने की ज़रूरत नहीं। You just have to come to just 9th and 10th। आप आ सकते हो यहाँ पे just 9th and 10th पे हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। just class 9th and 10th की टेलीग्राम चैनल में आपको मिल जाएंगे physics, chemistry, biology, mathematics, SS, English, हिंदी, कंप्यूटर, मतलब कि एक पूरी अल्ट्रा फाइन स्कूल। जी हाँ दोस्तों, just 9th and 10th में आपको सारे टीचर्स यहीं पे मिल जाएंगे, उनकी नोट्स, उनकी क्लास शीट्स, उनकी डेट शीट्स, उनकी मतलब कि लेक्चर नोट्स और ए टू जेड चीज़ों को आप यहीं पे ले सकते हो। जरा मुझे पीछे जरा मतलब जिम के बाद आया हूँ तो थोड़ा रहेगा मुझे प्रॉब्लम, ठीक है, सो इसको थोड़ा आप इग्नोर करेगा, बट थोड़ा चलता है यार दुनिया में, ठीक है। सो और एक बात कि आप लोग अब Unacademy के लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और इंस्टॉल कर ले सकते हो। अब इसमें से बहुत से बच्चे बोलेंगे सर इसमें तो आपका फ़ायदा, हमारा क्या फ़ायदा? बेटा तुम दो जी बी या ढाई जी बी की कोई गेम डाउनलोड करके पापा से डांट खा सकते हो और फिर अपना फ्यूचर बिगाड़ सकते हो। इससे अच्छा एक सिंपल सा लॉजिक लगा लो यार, सिंपल सी लॉजिक, सिंपल सी बात है कि Class 9th और class 10th वाला बच्चा सिंपल से आके अपना गोल चूज कर सकता है। You can choose your goal. एक बार अगर आपने ये गोल चूज कर लिया, 9th में हो, 10th में हो, 11th में हो, 12th में हो, केरला पीएससी हो, नीट यूजी हो, आईआईटी जेई हो, यूपीएससी हो, एसएससी हो, कैट हो, मतलब आपने कोई भी गोल चूज कर लिया, ठीक है, फिर आप अपने ब्रदर अपने सिस्टर के साथ फ़ोन को शेयर कर रहे हो या ना कर रहे हो, फिर भी आपका गोल तो चूज रहेगा ही रहेगा। आप स्पेशल क्लास में आ पाओगे, आप प्लस कोर्सेज में आ पाओगे। अब ध्रुविल कोड आपका पासपोर्ट है, आप सब जानते हो ध्रुविल कोड क्या है, आपका पासपोर्ट है कि इस कोड को लगा के आपको 10% डिस्काउंट तो मिलने ही वाला है, as well as free classes भी मिलने वाली है। तो भाई सिंपल सा लॉजिक है कि 10% डिस्काउंट और फ्री क्लासेस दोनों के लिए प्लस पे भी आप आ सकते हो और स्पेशल क्लास पे भी आ सकते हैं सर। तो भाई ध्रुविल कोड को लगाना ना भूले 10% आपके डिस्काउंट के लिए as well as special class में आने के लिए। अच्छा, बच्चे बोलेंगे सर ये प्लस क्या होता है? देखो यार, प्लस में इंडिया के best teachers, best authors, dream team of India और बढ़िया टीम ऑफ इंडिया तो पढ़ाती ही पढ़ाती, बट तुमको नहीं पता होगा 12 मंथ, 18 मंथ, 24 मंथ का ये सब्सक्रिप्शन पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार रुपये में तुमको ध्रुविल कोड लगाने के बाद 10% welcome bonus में मिलेगा। बेटा यहाँ पे तुमको मिलेंगे कि इंडिया के बेस्ट टीचर्स की टेक्निक, ट्रिक्स, टिप्स, आपके ऊपर पर्सनल अटेंशन, और जो बच्चा चाहता है कि नहीं सर मैं तो आइकॉनिक हूँ, मुझे आइकॉनिक बनना है, मुझे स्टार की तरह शाइन करना है, अब कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं, अब चार पांच कोचिंग मटेरियल लेने की ज़रूरत नहीं। क्यों? क्योंकि Unacademy पे अब वो चार पांच कोचिंग या जिसने बुक लिखी होगी या जो बुक का ऑथर होगा या जो बुक का क्रिएटर होगा या master faculties, H O Ds from Kota, Kolkata, Jamnagar, Jabalpur, Madhya Pradesh, Latur, Maharashtra और मे बी कश्मीर टू कन्याकुमारी, ईस्ट से वेस्ट, नॉर्थ से साउथ, ए टू जेड अगर कोई बेस्ट टीचर्स है तो Unacademy पे हो ही, होगा ही होगा, ठीक है। So by applying the code Dhruvil you will get 10% discount in this also. तो क्या बात समझ में आई, क्या क्लियर हुई कहानी, क्या 100% सही जा रही है दिमाग में बात? अच्छा सर हमने तो यहाँ तक पढ़ लिया था सर, थोड़ा आगे जाने दो सर। यस बेटा, आपको पढ़ा हुआ नहीं पढ़ाएँगे, डोंट वरी। अब स्टेटमेंट ऑफ सेकेंड लॉ, ठीक है, यहाँ से मेरे ख्याल से हमारा बाकी था। तो जब हम लोग बात करते हैं स्टेटमेंट ऑफ सेकेंड लॉ के बारे में, तो rate of rate of change of momentum of an object is proportional to the applied unbalanced force in the direction of the force, ठीक है। सो कहने का मतलब क्या है कि भाई देख लेते हैं अपन, ठीक है। वन न्यूटन क्या होता है, तो डिफाइन वन न्यूटन आपको पूछा है। तो when the acceleration of one metre by second square is seen in a body of mass one K G, then the force applied on the body is said to be one newton. Force is equal to M A, mass कितना एक के जी, एक्सेलरेशन कितना वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, मतलब सब कुछ क्या यूनिटी में, तो F is equal to क्या होगा, वन न्यूटन होगा। फोर्स का यूनिट क्या है, न्यूटन है, इस वजह से तो जब किसी बॉडी एक केजी की बॉडी पे one metre by second square का एक्सेलरेशन डाला जाएगा तब उसे आप क्या बोल सकते हो, वन न्यूटन फोर्स बोल सकते हो। अब proof of Newton's first law of motion from second law. तो देखो first law states that the external force F is equal to zero, then a moving body keeps moving with the same velocity और a body at rest continue to be at rest. तो ये चीज तो हमने देखी, ठीक है। तो अल्टीमेटली सेकेंड लॉ में आपने देखा होगा F is equal to, first law में आपने देखा होगा F is equal to M A. M A की, ए क्या होता है, ए होता है V minus U by T. तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ V minus U by T, हाँ। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, M V minus M U by T लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। तो F is equal to क्या होगा, M V minus M U by T, ठीक है। अब M V minus M U, इसमें अगर हम एम कॉमन निकाले, V minus U by T A कर दे, तो पहले जो चीज़ थी वही चीज़ यहाँ पे वापस आ जाएगी। दूसरा आपको पता होगा P is equal to M V, ठीक है। अगर कोई भी P is equal to P one plus, मतलब दो मोमेंटम मिक्स होते हैं तो वो क्या होता है, M one V one plus M two V two. और अगर दो मोमेंटम में से, मतलब बड़े में से छोटे को माइनस करना हो तो क्या होगा, M two V two minus M one V one, ठीक है। अगर मान लो एम दोनों में कॉमन है तो क्या हो जाएगा, V two minus V one. Clear है, समझ में आई बात, हंड्रेड परसेंट सौ टक्का पक्की वाली बात। हाँ सर, थोड़ा स्पीड में कर गए सर आप, लेकिन समझ में जरूर आया बेटा। फिर बात करते हैं थर्ड लॉ of motion के बारे में। तो सिंपल सा लॉजिक है, मेरे लाल बाल गोपालों को समझ में आना चाहिए कि सर ये थर्ड लॉ of motion क्या होता है, ठीक है। तुम लोगों को समझ में तो आना चाहिए ना कि सर ये थर्ड लॉ of motion क्या होता है।
ठीक है। तो बेटा थर्ड लॉ ऑफ motion में क्या होता है, every action is having equal and opposite reaction. तो जैसा एक्शन होगा वैसा ही सामने क्या आएगा, रिएक्शन आएगा, ठीक है। अगर तुम किसी को एक झापट लगाते हो ऐसे तुम, तो सामने वाला भी तुमको एक झापट बूम करके सामने लगाएगा। कोई गांधी जी बनेगा नहीं कि ले बेटा दूसरे गाल पे मार ले, ठीक है। तो वो हो गया तुम्हारा action is equal to reaction. कोई किसी को अगर तुमने एक झापट लगाई तो सामने वाला भी तुमको एक झापट सामने लगा देगा, ठीक है। तो action is equal to reaction, that is basically what, that is basically the third law of motion. अच्छा, अब इसमें क्या होता है, walking is enabled by third law. मतलब आप चल रहे हो, right, when you are walking it is also enabled by what, it is enabled by third law. कैसे, जैसे आप वॉक कर रहे हो, राइट, तो आपका ये जो पैर है वो यहाँ पे फोर्स दे रहा है ज़मीन पे, और सामने ज़मीन भी आप पे फोर्स दे रही है, तब जाके आप क्या कर रहे हो, आप you can able to walk. वरना तो हम लोग क्या करते हैं, हवा में उड़ने लगते हैं कि जहाँ पे ग्रेविटी नहीं होती, जहाँ पे वैक्यूम होता है, वहाँ पे लोग, तुम लोग देखो स्पेस में और सब जगह पे हवा में उड़ने लगते हैं। बल्कि हम यहाँ पे क्यों ज़मीन से जुड़े हैं, that is basically because of gravitational force. कोई ना कोई फोर्स हमारे बॉडी पे लग रहा है। अभी तुम चल रहे हो तो that is because of frictional force, ठीक है, वियर एंड टीयर आते हैं मशीन में, that is because of frictional force. तो ऐसा कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ तो प्रेजेंट रहता है। तो action will be always equal to reaction. When you apply force over this, तो फोर्स will सामने अप्लाई करेगा तुमको ऊपर, ठीक है। तो walking will be enabled by what, walking will be enabled by third law. अब boat moves back when we deboat it, मतलब जब तुम लोग बोट में जाओ, ठीक है, मान लो ये तुम्हारा किनारा है इतना, और यहाँ पे बोट है तुम्हारी, ठीक है, हवा में नहीं है, पानी में है, ठीक है, ऐसी बोट है। अब जब तुम यहाँ से किनारे की तरफ जाओगे तो बोट भी पीछे चली जाएगी, ठीक है, तुम जा रहे हो आगे, बोट जाएगी पीछे, ठीक है। रिकॉइलिंग ऑफ गन, तुमने देखा होगा अगर कोई भी गन छूट रही हो तो हाथ पीछे आ जाता है जरा, ढुसकिया ढुसकिया ढुसकिया, तो ये होता है रोइंग ऑफ अ बोट। जब तुम बोट को आगे की तरफ हम ऐसे बम्बू चप्पू चलाते हैं इस सॉरी पीछे की तरफ, तो बोट कहाँ जाती है, आगे की तरफ। मतलब every action has its own opposite reaction. तुमने तुम्हारी टेक्स्ट बुक में वो हॉकी वाला एग्जाम्पल देखा होगा, तुम्हारी टेक्स्ट बुक में वो आटे से वो दोनों भाई बहन खेल रहे हैं, ठीक है, वो वाला एग्जाम्पल देखा होगा। रिकॉइलिंग ऑफ गन एक इलस्ट्रेशन में दिया हुआ है, ठीक है। तो एवरी, अच्छा ये बोट वाला भी दिया हुआ है। तो every action has a opposite and equal reaction. तो तभी तो सब कुछ न्यूट्रल रहता है, वरना तो कभी रह सकता नहीं है। हम बैठे हैं, खड़े हैं, बोल रहे हैं, चल रहे हैं, ये क्या है, because की ग्रेविटेशनल फोर्स प्रेजेंट है यहाँ पे, ठीक है, फ्रिक्शनल फोर्स प्रेजेंट है यहाँ पे, तो ये चीज़ हो सकती है। जिस दिन फ्रिक्शनल फोर्स नहीं होती उस दिन हमको पता चल जाता कि भाई हमने क्या कर दिया है, क्या गड़बड़ घोटाला चल रहा है। क्या आप चीज़ समझ में आई? क्या हंड्रेड परसेंट कहीं कहानी सबको क्लियर हो गई मेरे लाल बाल गोपालों को? हंड्रेड परसेंट कि टू हंड्रेड परसेंट? ओके, ऐसे तो मैंने सब बता ही दिया, कुछ बाकी रखा नहीं है, ठीक है। यस, कुछ बाकी रखा तो नहीं है। चलो अब हम लोग करते हैं law of conservation of momentum. When two or more bodies act upon one another, the total momentum remains constant. ठीक है, तो उनका टोटल मोमेंटम क्या हो जाता है? कांस्टेंट हो जाता है, providing no external force are acting, जिसमें एक्सटर्नल फोर्स एक्ट करती नहीं है। ठीक है, तो इनिशियली क्या हो जाता है? Initial momentum I will be equal to final momentum F. Suppose the two object A and B, each of mass m1 and mass m2 are moving initially with velocity u1 and u2, strike each other. मान लो this is mass m1, this is mass m2, this is v1, this is v2. Move strike with a velocity after time t and start moving with velocity v1 and v2 respectively. Now the initial momentum will be, इसका क्या होगा m1 u1 और इसका क्या होगा m2 u2, और फाइनल मोमेंटम क्या होगा m1 v1 after striking. ठीक है, दोनों स्ट्राइक हो गए एट टाइम t, और यहाँ पे क्या होगा m2 v2। तो फाइनली, फाइनली क्या होगा, अल्टीमेट चीज क्या होगी, तो कि भाई फाइनली अल्टीमेट चीज होगी F is equal to M A. ठीक है, ये तो कॉमन चीज है। अच्छा तुमको ये ना पता हो तो एक और बात, ए का F is equal to M V minus U by T कर लेते हैं और F is equal to M V minus M U by T कर लेते हैं। तो यहाँ पे बात हो गई शुरू। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें फर्स्ट की और सेकंड की, तो अगर ये हम लोग ले लेते हैं कि एफ वन, ठीक है, एफ वन यहाँ पे ले लेते हैं तो एम वन we one यहाँ पे और एम वन you one और यहाँ पे टी वन या फिर टी कॉमन। अब यहाँ पे मैं ले लेता हूँ एफ टू, मतलब एफ वन मैंने किसका लिया, इसका लिया, एफ टू मुझे किसका लेना है, इसका लेना है। ठीक है, मेरे ख्याल से मैंने जगह छोड़ी है, हाँ छोड़ी है, छोड़ी है, छोड़ी है, छोड़ी है ना, मतलब लगा ही मैंने कहा ये मैंने जगह तो छोड़ी ही होगी, ठीक है, वरना कभी हो ही नहीं सकता। इसीलिए देखो बेसिकली क्या है, एक बॉल है, सॉरी दो बॉल है, ठीक है, बॉल ए और बॉल बी। ठीक है, अब बॉल ए का तुम लोगों को मास लिख के देता हूं मैं, एम वन, इसका एम टू, इसको इनिशियली इसकी वेलोसिटी थी you one, इसकी U two. After striking at time T इनकी वेलोसिटी है we one और we to, तो इनका इनिशियल मोमेंटम बना एम वन you one और इनका बना एम टू you to.
इनका फाइनल बना m1 v1 और इनका फाइनल बना m2 v2। अब एक चीज हम सीखे, F is equal to M A, by substituting that in equation, तो m is equal to v minus u by t, क्योंकि a की वैल्यू होती है, तो बेसिकली क्या होगा m v minus m u by t, ठीक है। तो this is basically F। Now take F1 और यहाँ पे लिखता हूँ F2, तो यहाँ पे F1 क्या होगा, तो F1 होगा m1 v1 minus m2, अरे sorry minus m1 u1 by t, और यहाँ पे F2 क्या होगा m2 v2 minus m2 u2 by t, ठीक है। ये चीज़ तो दोनों क्लियर हो गई। अब यहाँ पे m1 common v1 minus u1 by t और यहाँ पे m2 common v2 minus u2 by t, तो ये तो कॉमन कॉमन चीज़ें हो गई, ठीक है। अब एक कोई भी दोनों में से कोई भी एक पॉजिटिव होगा और दूसरी क्या होगी, दूसरी चीज़ क्या होगी, नेगेटिव होगी। तो ये क्या हो गया पॉजिटिव और ये क्या हो गया नेगेटिव, ठीक है। तो F1 will be equal to what, F2, but कैसा, माइनस, ठीक है, माइनस। तो ये क्या होगा m1 v1 minus u1 by t1 is equal to minus v2 minus u2 by t2, t2 क्या t लिख दो कॉमन दोनों में, ठीक है। तो अल्टीमेटली जो तुम्हारा इक्वेशन बनेगा वो क्या होगा, अल्टीमेटली इक्वेशन बनेगा m1 v1 t t तो कैंसिल हो जाएगा दोनों, m1 v1 minus m1 u1 is equal to m इस साइड भी है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है और यहाँ पे क्या करेंगे अपन, तो यहाँ पे अपन करेंगे m2 v2, my God यार ये फिर से लोचा हो गया। हाँ, अब वो सब, अरे यार ये लोग मैसेज करते हैं उसमें लोचा, कोई नहीं। देखो यहाँ से वापस लेते हैं, ठीक है, m1 v1 और क्या लिखा था मैंने यहाँ पे minus m2 v2 is equal to क्या हो जाएगा minus m2 v2 plus m2 u2। अब ठीक है, अब इसको अपन कॉमन लगा लेते हैं कि u1 वाले एक साइड, ये वाले एक साइड। तो देखो u1 वाले एक साइड और v1 वाले एक साइड कर देते तो क्या होगा, m1 u1 plus m2 u2 is equal to m1 v1 plus m2 v2। Basically तुम फिर से कंफ्यूज हो गए होंगे कि ध्रुविल सर ने क्या किया, फिर से बता देता हूँ, ठीक है। देखो सो सिंपल लॉजिक लगाना है। देखो ये वाली चीज तो क्लियर हो गई। अब F1 F2, F1 के लिए हमने लिखा M V minus U by T, और इसके लिए हमने लिखा है M V minus U by T, ठीक है। अब यहाँ पे अपन ने एम वन लिख देना है, यहाँ पे एम टू लिख देना है, यहाँ पे V one U one V two U two, तो यहाँ पे आ गया M one V one minus M one U one by T is equal to M two V two minus M two U two by T. एक होता है टी टी कट निकाल दो यार, यहीं से निकाल दो। एक होता है पॉजिटिव डायरेक्शन में, एक होता है नेगेटिव डायरेक्शन। तो इसको मैं लिखता हूँ M one V one minus M one U one is equal to minus M two V two plus M two U two. Plus क्यों? क्योंकि यार आगे माइनस की साइन है तो चेंज ही हो जाएगा, ऑब्वियस सी कहानी है, ठीक है। अब, अब वी वन वी वन वाले को मिलाते हैं तो एम वन वी वन इस साइड माइनस वाला क्या आएगा, प्लस हो जाएगा, क्योंकि एम टू we to इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, M two U two plus है और ये वाला माइनस इस साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, एम वन यू वन। तो M one V one, M two V two, M two U two, M one U one. Clear है? क्लियर है? दिमाग में बात बैठ रही है, अंदर तक घुस रही है क्या? अब क्लियर हो मेरे लाल बाल गोपाल सर? एग्जाम्पल करवाओ। A bullet of 20 gram, M1 is 20 gram, fired horizontally with velocity 150 meter per second with M2 is equal to 2 kg. Find the velocity of that thing. बस वही फिक्स, वही फिक्स, ठीक है, इतना ही तुम्हें ढूंढना है V2। तो तुम्हारे पास एक सिंपल सा लॉजिक है कि तुम्हें करना क्या चाहिए, ठीक है। तो सिंपल सी बात, M one V one is equal to M two V two. Book में कितना भी बड़ा दिया हो तुम छोटे से भी कर सकते हो। एम वन वी वन में ये ग्राम में है तो इसको के जी में तुम्हें कन्वर्ट करना ही पड़ेगा, तो ये कुछ zero point zero two K G जितना हो जाएगा। तो zero point zero two into डेढ़ सौ is equal to two into जो भी आए V two, zero point zero two into डेढ़ सौ बाई टू, मतलब ये हो गया सेवेंटी फाइव और we to जो भी आए वो तुम्हारा आंसर कितना आ रहा है यार, माइनस वन पॉइंट फाइव के आसपास आ रहा होगा, ठीक है। और रिकॉइलिंग होगी, बुलेट पॉजिटिव डायरेक्शन में जाएगी तो गन रिकॉइल होके कैसे आएगी, नेगेटिव डायरेक्शन में जाएगी, वापस आएगी, ठीक है। तो इसमें तो किसी को कोई डाउट, दिक्कत, समस्या या शंका होनी चाहिए नहीं। ऑब्वियस सी बात है, अगर तुम गन फायर करोगे तो गन की गोली जो है, ठीक है, वो पॉजिटिव डायरेक्शन में जाएगी, तो जो पीछे की साइड आने वाली चीज़ है वो कैसे, मतलब जो रिकॉइलिंग ऑफ गन है वो कैसी आएगी, पीछे आएगी, ठीक है। तो इसमें तो मेरे ख्याल से कोई समस्या वाली बात हुई नहीं है। क्या ये चीज़ क्लियर है? ये थोड़ा एम वन वी वन में हम फंस गए, थोड़ा मेरे को बड़ा करवाना था, बट अभी छोटे टाइम की वजह से, मतलब कम टाइम की वजह से कम कर रहे हैं, ठीक है। तो नट शेल में पूरा चैप्टर बता देता हूँ अच्छे हैंड राइटिंग में। याद रखना, फोर्स इज इक्वल टू माँ होती है। दुनिया में सबसे बड़ा योद्धा माँ होती है और दुनिया में सबसे ज़्यादा फोर्स भी माँ होती है, ठीक है। और इसका यूनिट होता है न्यूटन। दूसरी अगर हम लोग बात करें तो तुम्हें पता होना चाहिए V is equal to D by T और A is equal to V by T या A is equal to V minus U by T, ठीक है। आगे जाके तुम्ही को काम आएगा, ये चीज़ क्लियर है। इसके अलावा तुम्हें पता होना चाहिए pressure is equal to force by area, या फिर तुम बोल सकते हो force is equal to pressure into area. This is known as papa force and this is known as mama force, ठीक है। तो ये चीज़ भी तुम्हें क्लियर हो जानी चाहिए। अब जब फोर्स की बात कर ही रहे हो तो फोर्स में दो आती है, कॉन्टेक्ट नॉन कॉन्टेक्ट, ठीक है, और फिर एक आती है बैलेंस्ड अनबैलेंस्ड, ठीक है, क्लियर है। तो दो टाइप की फोर्सेस आती है। अब बात करते हैं एनएलएम के बारे में। एनएलएम में फर्स्ट लॉ, यहाँ पे लिख देता हूँ सेकेंड लॉ और यहाँ पे लिख देता हूँ थर्ड लॉ। सबसे पहले बात करते हैं थर्ड लॉ। थर्ड लॉ के लिए तुमको पता है action is equal to reaction, Dhruvil sir वाला जुगाड़ू लॉ, ठीक है। और M one V one is equal to M two V two, या फिर ये भी याद रख सकते हो M one V one plus M two V two is equal to M one U one plus M two U two. इतना याद रख लिया काफ़ी है, तुम्हें दूसरा कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है। इसको बोल सकते हैं हम law of conservation of momentum, ठीक है, इतना याद रख लेना है। ओके, बोट वाला एग्जाम्पल, वो आटा वाला एग्जाम्पल, स्केटबोर्ड में दोनों भाई बहन, रिकॉइलिंग ऑफ गन, तुम चल रहे हो, ये सब थर्ड लॉ के अंदर ले लेने का, ठीक है। सेकेंड लॉ के अंदर तुम्हें आ गया force is equal to M A, और फिर ए की तुमने वैल्यू लगा दी तो M is equal to V minus U by T, और जिसकी वजह से M V minus M U by T, और जिसकी वजह से P is equal to M V, momentum तुमको मिल गया, ठीक है। ये चीज़ तुम्हें क्लियर होनी चाहिए। और यहाँ पे आ गया तुम्हारा इनर्शिया, जो कि रेजिस्ट द चेंज, और दूसरा तुम्हें पता होना चाहिए मास, ठीक है, कि जो चेंज कर नहीं सकता, कहीं पे भी जाओगे तो मास का चेंज हो सकता नहीं है। तो यहाँ पे आ गए तुम्हारे एनएलएम, और जो भी तुम बोलो, जितना भी तुम बोलो, जो भी तुम्हें पढ़ना है, ये ए टू जेड चीज ध्रुविल सर ने तुमको समझा दी। पुश हो, पुल हो, एग्जाम्पल हो, याद रखने वाली बातें हो, ठीक है, ए टू जेड चीजें तुम लोगों को समझा दी गई। बोलो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और कोई डाउट है तो पूछ लो, ठीक है। मेरे ख्याल से अब तो कोई डाउट नहीं ही होगा, बट फिर भी कोई डाउट है तो पूछ लो, ठीक है। तुम लोगों को डाउट्स तो रहते ही रहते हैं, ठीक है।
चलो तो यहीं पे करते इस चीज का अंत, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों ने ये कर ही लिया होगा, देख ही लिया होगा और अब कुछ बाकी भी नहीं रहा होगा। फिर भी कुछ भी डाउट, दिक्कत, समस्या या प्रॉब्लम जैसा लगे, थोड़ा मैंने फास्ट फास्ट करवा दिया है, ठीक है, क्योंकि अपने पास टाइम बहुत कम था। वैसे टाइम कम नहीं था but statement of second law और ये सब वगैरह वगैरह चीज़ें थी। तो इसमें तुमको याद रखना है कि P is equal to M V होता है तुम्हारा। P में दो या तो पॉजिटिव हो सकता है या तो नेगेटिव हो सकता है, मतलब या तो माइनस करवाएंगे। तो इन शॉर्ट तुम ये भी याद रख लेना अगर m कॉमन हुआ तो, ठीक है। और F is equal to M A, M is equal to V minus U by T, मतलब वगैरह वगैरह चीज़ें हैं जो तुम्हें याद रखने की जरूरत है। तो क्या ये चीज़ क्लियर है मेरे लाल बाल गोपालो, सबको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो मेरे भाई लोग, ठीक है, पक्की वाली बात सब लोग मेरे साथ। Okay okay, great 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 great. So now you can take Unacademy subscription, बारह मंथ या चौबीस मंथ का ये सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हो by applying the code Dhruvil. आपको इस पे भी पड़ेगा ten percent discount. So applying that code Dhruvil get ten percent discount on Unacademy any subscription of any category. और ध्रुविल कोड को लगा के आप फ्री की कोर्सेज भी अवेल कर सकते हो। इंडिया के बेस्ट टीचर्स, इंडिया के बेस्ट ऑथर्स और ड्रीम टीम ऑफ इंडिया आप सबके लिए रेडी है आपकी पढ़ाई की लड़ाई में मदद करने के लिए। तो हम देखना चाहते हैं कि आप कैसी पढ़ाई की लड़ाई में काम कर सकते हो। बारह मंथ का सब्सक्रिप्शन ट्वेंटी एट थाउजेंड, ठीक है, for iconic subscription. So applying this code you will get iconic subscription too by applying this code, ठीक है। So just 9th and 10th को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें उन सारे बच्चों के साथ जिनकी तुम करते हो केयर, और लाइव स्कूल डेली को हैशटैग बना दे और सबके साथ शेयर करना ना भूले। तो जरूर से इन सब चीज़ों को शेयर कर देंगे, केयर कर देंगे, आगे बढ़ेंगे, हेल्प करेंगे आगे बढ़ने में एक दूसरे को साथ में। तो और तो बच्चों क्या बात है, ठीक है, कोई दिक्कत, डाउट, समस्या या परेशानी की कोई भी बात हो तो ज़रूर हमें बताइएगा और लाइव स्कूल डेली को ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद। और इसी के साथ मैं लेता हूँ आप सबसे विदा। मैं हूँ आप सबका ध्रुविल सर और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और छोटी सी क्लास थी ये। धन्यवाद।